नेक्स्सक्रीबॡ करेंगे.. हमें बताना है कि कितनी बार onrotate करने पर हमारे पर ऑरिशनल जो शैप है on ned क्यर्जपी के वह आती है येत इस दी ऑर्टरोफ सिमुट्री ल्षई पाइगा तो ऐसा आएगा हमने इसे रोटेट किया देन अगें रोटेट किया इसको रोटेट किया ऐसा आगया अगें रोटेट किया रोटेट करेंगे तो यह फिगर आएगी अब कितने बार रोटेट किया हमने वान टू थ्री फोर ओरिजिनल पोजिशन तक आने के लिए लेकिन इसमें कौन सी ऐसी फिगर्ज है जो ओरिजिनल के स्मिट्रिकल है कि देखने में सेव हैं तो इस केस में और आफ स्मिट्री के आया हमारे पास हमने रोटेट किया इसे रोटेट किया तो यह वाला कोशं जो है ऐसे रोटेट हो गया इसे अगें रोटेट किया एंड डेन पुरा स्वरुम्रट्री करके हमने complete किया तो two figures ऐसी है जो कि identical है एक जैसी है इसलिए order of symmetry हमारे पास कितना आया two now the second part this is the figure 80 degree angle is there मालिया हमने यह हमारा point है A अब हमने इसे rotate किया तो यह ऐसा आएगा 80 degree यहां आगया it means यह position आगई A की दोबारा से rotate करेंगे तो ऐसा आएगा यह position आएगी A की again rotate किया हमने तो ऐसा आया position of A again rotate किया तो original figure आई अब अगर यह x हमने लिखा है identical हमने इसको rotate किया तो ऐसा क्या यह दोनो x identical है same है no यह आद देखें तो यहां पे इसकी vertical height इतनी है और यहां पे इतनी है क्या यह दोनो same है no it means जब यह rotate हुआ तो इसकी horizontal जो height है वो increase हो गई और इस case में vertical height जादा है इस case में horizontal height जादा है तो यह दोनो जो x है वो same नहीं है clear तो it means कि जो यह figure इसके identical नहीं होगी तो identical figure एक तो यह आई और दूसरी identical figure यह आई तो हमारे पास order of symmetry इस case में वी क्या हुआ clear जब हम इसको rotate करेंगे rotate करने पे ऐसा आईगा तो यह दोनो same figures नहीं है तो identical figure one यह है और second यह है two figures identical हैं पूरी rotation के बार तो order of symmetry इस case में कितना हुआ two now next में चलते हैं third part now triangle is there हमने माना यह triangle का point है rotate किया rotate होते होते यहां से यह इस position पे ए पहुंच गया again rotate करेंगे ए इस position से rotate होके इस position पे आएगा again rotate किया तो ए रोटेट होते होते original position पे आगया अब हमने पूरा इसे circle को complete कर दिया लेकिन अगर हम इसे 90 डिग्री पे रोटेट करते हैं तो ऐसा होगा अगर हमने इससे 180 पे रोटेट किया तो ऐसा हो जाएगा लेकिन इसलिए triangle है हमने इससे 120 डिग्री पे रोटेट किया circle complete हो गया 120 then again 120 120 360 हो गया पूरा circle complete तो इसलिए कि जो similar figures है वो कितनी है 1 2 and 3 जो की देखने में identical है same है so order of symmetry इस case में हमारे पास आया 3 clear हमने इसे ऐसे रोटेट किया a को a इस position पर आया अगर हम इसे अगर यह a है अगर हम इसे ऐसे 90 पर रोटेट करते तो यह आता फिर इसे 180 पर रोटेट करते यह आता फिर इसे रोटेट करते यह आता फिर इसे रोटेट करते यह आता इस case में तो कोई भी figure तो हमने इसे 120 डिग्री पे रोटेट किया यहां से इस पॉइंट पे देन इस पॉइंट पे एंड एन ओरिजिनल पॉइंट पे तो रोटेशन कम्पीट हो गई एंगल 360 डिग्री कम्पीट हो गया ट्राइंगल के केस में तो नंबर आफ जो अइडेंटिकल फिगर्स है वो है थ्री सो ओडर आफ स्मिट्री इस केस में होगी थ्री ना नेक्स चलते हैं फॉर्थ इस इस दा फिगर रोटेट करेंगे हमने इस पॉइंट को माल लिया ए पॉइंट जब हमने इस से रोटेट किया यह पॉइंट नीचे आ जाएगा यह आ गया ए पॉइंट यहां से यहां अगें ए पॉइंट रोटेट होगा यहां से इस पॉइंट पे आएगा तो A point आ गया इस position पर, again हमने rotate किया, A point आएगा इस position पर, again rotate किया, तो A point आ जाएगा original position पर, अब देखने में ये चारो figures identical हैं, तो order of rotation कितना हुआ, 1, 2, 3, 4, so 4 rotations complete हुई, तो हमें original figure मिली, और चारो figures देखने में identical हैं, एक जैसी हैं, तो order of symmetry इस case में हमारे पास आया, 4, यहां तक clear, सिरफ आपको जो भी figure, जो भी shape गिवन है, उसे rotate करके देखिए, rotate करने से आपको पता चल जाएगा, अगर आप rotate नहीं भी यहां पे करना चाहते हैं, आप mentally भी, mind में भी rotate करके रह सकते हैं, कि कितनी बार rotate करने पे, आपको original figure के जैसी figure मिल रही है, वो होगा आपका order of symmetry, now next one now fifth this is the original figure now, अगर हमने ये वाली पूरी side माली, ये a point है, ये वाली side, जब हमने इससे rotate किया, यहां पे rotate ओके, a point यहां पे आ गया, again rotate किया, a यहां पे आया, again rotate किया, a यहां पे आया, again rotate करेंगे, तो a original position पे आ जाएगा, now देखने में सभी figures identical हैं, same है, one, two, three, four, four figures हैं, जो की identical हैं, rotation complete होने पे, तो order of symmetry हमारे पास आ गई, four, rotation complete करना मिस जहां से हमने start किया था, वापसे में, पूरा rotation, पूरा circle complete करने पे, हम उसी original figure पे पहुंचें, आप उस original figure में, two steps में, three steps, four, कितने भी steps में पहुंचें, ठीक है, लेकिन, जितने figures उस original figure के जैसी हैं, similar हैं, वो होगा, order of symmetry, okay, now next में चलते हैं, f part, pentagon है एक हमारे पास, ये point माना हमने a, इसको rotate किया, a point यहाँ आगया, again rotate किया, a point, a point यहाँ पे आएगा, again rotate करेंगे, तो a point यहाँ पे, again करेंगे, तो original वाला हमें मिलेगा, rotate किया हमने, a point यहाँ आया, फिर यहाँ से इस position पे, इस position से, इस position पे आएगा, इस position से, again, इस position पे, यहाँ से, original position पे, हमें original figure मिलेगा, अब देखने में सारी figures जों है, identical है, identical है, इतनी है, 1, 2, 3, 4, and 5, तो इस case में, order of symmetry हमारे पास आगया, 5, clear, तो आप एक point को move कर रहे हो, इस point को आपने move किया, यहाँ आगया, उसी point को आगया, आगया move करते गए, original position तक आने के लिए, original figure तक आने के लिए, तो जितनी हिवारा हमने move किया, और जितनी figures, original figure के identical है, वो आगया, हमारा order of symmetry, ना नेक्स स्टार्ट करते हैं, जी पार्ट, मालिया हमने यहाँ से स्टार्ट किया, एक point, अब हमने rotate किया, तो एक point इस position पर आगया, अगयन हमने rotate किया, तो एक point आएगा इस position पर, अगयन rotate किया, एक point इस position से इस position पर आगया, अगयन rotate करेंगे, एक point यहाँ पर आया, अगयन rotate किया, एक point यहाँ पर आया, दुबारत से rotate करेंगे, तो एक point ओरिजिनल पोजिशन पर चला जाएगा, यह होगा, एक point इस पर आया, इस position पर इस position पर, इस position पर, सो ओन rotate होके अपनी ओरिजिनल पोजिशन पर आगया, सारी figures देखने में identical हैं, कितनी rotations होई हैं, one, two, three, four, five and six, तो number of rotations इस case में हो गई, six, now next में अगर हम देखे number of rotations, यहाँ से मालिया हमने start किया, A इस position पर आएगा, दो, next rotate होके A इस position पर आएगा, then original position पर चला जाएगा, एक position, दो, और फिर original पर, तो इस case में number of rotations कितनी हो गई, one, two and three, तो इसमें order of symmetry हो गया, clear, कि जितनी rotations में आप एक point से शुरू करो, उस point को rotate करना शुरू करो, तब तक, जब तक हमें original position पर वो point नहीं मिलता, हमने जैसे इस point से start किया, इस point को इसी figure के round ऐसे move करना है, कि हम दुबारा से original figure पर पहुंच गया, जितने भी steps आए, अब हमें देखना है अगला step की कितनी figure steps में, जो भी हमने steps के, उसमें कितने step ऐसे थे, जिसमें जो figure original figure के जैसी थी, similar थी, same थी, जितनी बार figure identical होगी, same होगी, वो होगा order of symmetry.